गुद आफ्टरनून स्टूडेंट्स वेलकम टू सावल क्लासीज हां जी स्टूडेंट्स पीए स्टेट टू थाउजन ट्वेंटीपोर दे लिए आपनी सीरीज डे नंबर है जी वन और अध्यापक बनन दा जो अपना जनून है उन्हों आपक पेपर दे फर्स्ट टेंप देवेच ही कंप्लीट कार देना है और अपक बनना है ठीके जी ता सारे स्टूडेंट ऐसे तरह ही एंड तक जुडे रहेंगे आपने नाल तब फिफ्ट बैच अपना स्टार्ट वोन जा रहे है जी 18 दिसंबर तो अपने पूरे कोड्स दी फीस है जी 7000 और अपने पेड गुरूप दे वेच कंप्लीट टॉपिक वाइज थी करवानिया कंप्लीट टॉपिक वाइज एंसी क्यूज कंप्लीट टॉपिक वाइज टेस्ट पूल लेंथ मोग टेस्ट और प्रीविएस इयर पेपर्स भी करवानिया और हेल्प लाइन नंबर तो आनों मेंशन किते हो यह जड़ा भी स्टुडेंट पेड ग्रूप लेना चांदा है जी हल्प लाइन नंबर दे तुसी कॉल करके सारी इंपोर्मेशन ले सकते हो जी और सारे स्टुडेंट्स चैनल लनू लाइक करो सब्सक्राइब को और शेयर ताब करो जी तह स्टाट कर दिया जी और अपना टॉपिक है इंटालीजंस इंसी क्यूज रहां अज और कल दोदेन आपा इंटालीजन्स करने काफी सारे न्यून्य मेंसी क्योजिए इंटालीजन्स वाले टॉपिक है दो दिन लगांगे क्योंकि अदे वेचरण इन्टे सब्सक्राइब करना चैनल लाइक सब्सक्राइब और शियर जूर करना जी स्टार कर दिया जी फर्स्ट कोशन वीच ओफ दा फॉल्विंग इस नोट असाइन ओफ एन इंटेलिजेंट यंग चैट हेट दित्ते वीचो केड़ा एक बुद्धी मान नोजवान बच्चे दी निशानी नहीं है वन हुप कैरीज ओन तींकिंग इस एन एब्स्ट्रेक्ट म क्रैम लोंग इजी वेरी क्विकली ओ जिसको लंबे लेखा नूं बहुत तेजी ना लिखन दी योगता है वन हुप है दा अबिलिटी तो कम्मिनिकेशन फ्री फ्लुएंटली एंड एप्रोप्रियेटली हां जी ता ओ जी स्कोल चंगी तरह ते उची तो त्रीके ना संचार करंदी योगता है हां जी बेरी गुड आफ्टरनून गुदिल शान हां जी बहुत वग्या लगया तो अनुक्लास देखके हां जी ता फस्ट क्वेशन दांसवर दो जी सारे स्टूडेंट्स जल्दी फस्ट क्वेशन वेरी गुड सी ऑप्शनी इस राइट आंसवर तो केंदे की एट लिख सब्सक्राइब करेगा और प्रोपर फ्लूएंट ली और एप्रोप्रेटी दोना तरीके देनाल दूसरे नाल कम्निकेट कर पाएगा सब्सक्राइब करें अपना सी ऑप्शन वेरी गुड बिल्कुल सही आंसवर दिता है जी हां जी आज जो आपका लेक्चर लगा रहे हैं पीएस टैट और सी टैट दोना दे लिए तो अनू दीपक सर ने अपनी एक छोटी जी वीडियो तो अड़ी गाइडन से लिए तो आ अच्छी गाल ने बहुत वदिया प्रेपरेशन होई अपर जिननी ज्यादा प्रेक्टिस कर देया उनने ज्यादा ही आपका स्ट्रोंग हो और पेपर देवेच कोई टैंशन लेंदी जुरूरत मी पहलें लेंदी ता ओपन लेक्चर लगाना एक वड़े लेही जस्ट ए सम करना एक चाब भी हुं दिया ना लोग खोलन वाली ओई आई समझें है हां जी सेकिंड कोईशन लोजिकल मैथेमाटिकल इंटेलिजेंस एसोसेटेड विद लोजिकल गनितिक बुद्धिनास सबंदित है टूँ फैक्टर थ्योरी दोकार की सिदांत गुरूप फैक्टर थ् लोजिकल इंटेमाटिकल इंटेलिजेंस थी इंदर अंदे है लोजिकल मैंतेमेसेटिकल इंटेलिजेंस ढ़े क्हीं के डिमेंशनल इंटेलिजन्स तर राजे एक कोईशन दे नालनाल आपा तिन चाल चीजा और भी डिसकस कर दे जाओंगे ता एक नौट बूक और पैन अपना पैनल आके बैठो नालनाल नोट कर दे जाये करो इंपोर्टेंट पॉइंट्स नोट कर दे जाये करो मल्टीपल इंटेलिजन्स मुल्टी डिमेंशनल इंटेलिजन्स में कहने और हवाड गार्णा में आप दी चूरी जेंदर आपानों एट टाइप सोफ इंटेलिजन्स ही गल किती है तो जेडा लोजिकल मैथेमेटिकल इंटेलिजन्स मैथेमेटिकल इंटेलिजन्स तो आंसर आगया जी अपना इंदा डी ऑप्षिन ठीक है हाँ जी वेरी गुड रमन टू फैक्टर तूरी स्पीर में दी है बहुत अच्छी गाली थार्ड नमबर क्वेशन है जी आईक्यू स्कोर्स आर जन्नली इंटेलिजन आइक्यू स्कोर्स आर जन्रली कोर्ड टिडिज इडिन कर्फोर्मेंस आईक्यू स्कूर अकाद्मिक परदर्शन आलस जन्रली सबंदित होले हन फर्ट्राइक्ट्स इaly खाली मौड्रेट्альным ये लिस्ट आयक्यू स्कोर्ड आर जन्रली डैश कोर्ड ठीड लिडिड अकेडमिक परप्रपॉर्मेंस तह हाइली कौर्डेट वीड मैक्ड़पॉर्मेंस देखो जो अपने आईक्यू स्कोर है वह अपनी स्टडी दे जो परदर्शन देनाल है ओगी है जन्रली बहुत ज्यादा师 है नेक्स्ट है जी अपना फोर्थ नंबर क्वेशन थ्यूरी ओफ मल्टीपल इंटेलिजेंस अच्छी तरह लंग कर लो अच्छी तरह समझ लो और हुआ कि फ्रस्ट सेशन और सी ट्व दॉल्चेस सारे लेक्शन तम पूल स्ट्वेट वाले स्टूड़न देख सके तां तुस्सी अपने टॉपिकड़ वाइस एंसी की तुपिक वाइस यद्ध अपने फाइव लेडिश्ट लगा चुकूंग है उव तुसी देख सकतो तोड इस त्ट देवेची भी बैने इस ने जड़े आपके सीडीपी दे फाइव लेक्ट लाग चुके हैं ठीक है तॉपिक वाइज यह आप मल्टीपल इंटेलिजेंस तो स्टार्ट कारें बाकी कोई गाल नहीं जड़ेड़ी आपने पहला लाग चुके हैं और ना रिलेटेड भ लर्निंग कुड भी एसेस्ट थ्रो आवराराइटी ओफ मीन्स सिखनु कही तरीके नाल एसेस्ट किता जा सक्दा है इमोशनल इंटेलिजेंस इस नो रिलेटेटेट टू आईक्यू पावनात्मक मुद्धी आईक्यू नाल सबंदित नहीं है इंटेलिजेंस इस दिस्टें इंटेलिजेंस प्रोसेसिंग उप्रेशना दे एक वक्रास मुए जो किसे व्यक्ति द्वारा समस्या नों हल करना नहीं भरतिया जांदा है हां जी आज फर्स्ट डे अलाजें फर्स्ट डे नंबर वन लिख्या है ना सामने तब फर्स्ट डे है कोई चकर नहीं सारे दे सार अध्यादी क्लास लगनी है सबातिन वजे तवड़ी पंजाबी पैड़ा गोजी दी क्लास है और अठ वजे इंग्लिश दी और उस तो बाद रात नू नो वजे लगेगी तवड़ी मैठ दी पेपर वान और पेपर टू दे लई सबातिन वजे पंजाबी पैड़ा गोजी है अठ वजे इंग्लिश पैड़ा गोजी और नौ वजे रात नू मैठेमेटिक्स दी क्लास लगनी है पेपर वान और पेपर टू दे ले ता सारे स्टूडेंट्स अपने आप अपनी जिम्मेवारी ते लेक्चर लाइव जरूर लगाना लाइव लेक्चर देवें सिर्फ एक फाइदा जरूर हुन है कि आप आप दा जड़ा डाउट है उन आल दिनाल क्लियर कर पार लिए ठीक है ओके जी फोर्थ नंबर क्वेशन दांसर दो जल्दी हां जी वेरी गुड सी ऑप्शन इस राइट आंसवर बिल्कुल सह हां जी डेली लगेगी जी डेली लगेगी क्लास टोंट वरी पुच्छन दी जरूरत नहीं है डेली ही लगेगी हां जी मल्टीपल इंटेलिजेंस इंप्लाइज आ फॉल्विंग एक्सेप्ट हुन देखो सीडीपी दी पैड़ा गोजी राजी आपा खुद करांगे अपने टॉपिक दे वेची इंक्लूड हुन दी है एंसी क्यूज दे नाल नाल जेड़ा पैड़ा गोजी दा कोईशन होय करेगा मैं तो आनू दास दांगी ठीक है ओन्दे लिए सेपरेट तो आपानू क्लास ल देखो जो इमोशनल इंटेलिजेंस इस नौर रिलेटिट टो आइक्यों केंदे पावनातमक्त बुद्धी आइक्यों सबंदित नहीं है ता इन्नू छट के बाकी सारगें चीजह ने जो मल्टिफल इंटेलिजेंस विच आंगी है ता ओ सीगा सी ऑप्शन इस राइट बच्चे दा अंतपड़ा हो सकता है औरेटर हां जी पॉलिटिकल लीडर्स सर्जन और पॉइट ता देखो सब्सक्तों पहला आपा गाल करते हैं बॉडली काइंस थैटिक हुंदा किया बॉडली काइंस थैटिक दा की मतलब है कि जिनना लोगा को एक अबिलिटी है कि यू को जिंग होल या पोर्षन ओफ बॉड़ी प्लक्सिबल्टी और क्रेटिविटी मतलब कि जेड़े लोगा फ्लेख्सिबल तवी तरीक के देनाल और क्रेटिव तरीक देनाल ठीक है अब दी बॉड़ी दा पूरा पूरी बॉड़ी या बोड़ी दा कोई भी पॉर्शन एना वेच ता बोर्डिरी काइश्टाटिक होएगी फिर आगे पोलिटिकल लीडर्स यह ता लिंगुटिक इंटालीजन्स हुं दिया है और सर्जन सर्जन आजेगा जी बॉडली कांश्टाटिक देवेच और रहा पॉएट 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 कॉल भी केडि हुं दिया जी इंटेलिजन्स हां जी ए वीडियो राजे तुसी ज़्द मर्जी देख सकते हो बाद वेच भी देख सकते हों यूट्यूब ते लाइव लेक्चर लग रहे है लेकिन लाइव लाइव क्लास लगान दा फाइदा है हुं दे राजे तुसी आपदा डाउट ना अल्जिनाल क्ल अब्राइव एक्सेप्ट बाबाराम देव भी आजाने बॉडली का इस्ट्राइव बुड्दी दे हेट लिखे तिन पहलु आनू स्टर्णबग्दी कोणी सिद्धा अंध्वारां में जिठ्धा गया है किस दे सिवाई मतलब केड़ी ऑप्शन है जड़ी स्टर्णबग् जो ट्रायार्किक फ्यूरी है उन्दी अंदर केड़े केड़े पॉइंट आंदी है सब तो पहले नमबर ती हुंदा राजी आपने कोल प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस आप आप दी तरफ से लिख देयां जेड़ा नहीं होएगा फे टिक लगांगे प्रैक्टिकल इंटेलि सट क्रियेटिव इंटालीजेंस जो एक इंद राजय में आकि अपने एक्स्पिर्ययंशीयल यह ठीकर अपने अनुभव देना रिलेटिडर है और उस्तों बाद आगया जी अपनी स्वर्य एक्स्परिमेंटल वाईमिस्ट्य एक्स्पिरियेंशील नेक्स्पिरियंशीयल इत्थे गल्पी है इत्थे मैं सेट कर देंगे ठीक है थर्ड नमबर ते आगे जी अपना अनलिटिकल अनलिटिकल दा मतलब की है कंपोनेट्स लू छोटे चोटे पार्ट्स देवेचिकी कार देना ब्रेक कार देना हां जी रेगुलर लगेगी क्लास टॉपिक वाइस होएग स्युक्यबर तद्दक्रे वाइस भाइस होया कर दोला भी होज पूर्प भी ग्याश जी क्लियर हो ऊच्छिन गध्यमेंट लिकैरा थ स्भाय मिस्टेक ऋस्वेशन आना है जड़ह क्रेटिव मिस्टेक एक्सपिरियेंशियल एक्सपिरियेंशियल दा मतलब हुने अनुबवदे अधार ठीक है जो दो आपने पास्ट एक्सपिरियेंश दे बेश्टे किसे नवी चीज दी रचना कर दी हां ने टाइम टेबल वेच राजे टॉपिक मैंशन नहीं होएगा बाकी रेगुलर क्लास ते चमयात वान उदाज़ांगी कि आपका काल केड़ा टॉपिक देंची क्यूज करांगी ठीक है जी हां जी रीटु बाला अच्छी गाल है थैंक्यू वेरी माच बाकी प्रेपरेशन ते ही डिपेंड कर गया है क्लियर है जी हां जी दे थैंक्यू रमन आंसर आगया जी अपना एंदा सी ऑप्शन नेक्स्ट है जी आपका चल देया सेमन्थ रंबर क्वेशन ते हवाड गार्डनर थियोरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस एंफेसाइस हवाड गार्डनर दा मल्टीपल इंटेलिजेंस क्योंकि इंपोर्टेंट है त्यूरी और मैं चांदी सी कि हवाड गार्डनर दे जिनने ज्यादा क्वेशन मैं त्वानु करवा सकदी सी वह सारे ही लगवाई हां जी थैंक्यू बलजिंदर कोर हां जी जर्नल इंटेलिजेंस कोमल अबिल्टीज इस रिक्वाइड इन स्कूल्स दी यूनीक अबिल्टीजेंस ओफ इच ज्यादा तरह दे इंटेलिजेंस हो सकदी है और हार एक वैक्ति वेच इने विलखन योग किसे कोल म्यूजिकल इ इंट्रापर्सनल है अलाग लगनी रतन सिंग राजे तुसी दीपक सर्थी आज वीडियो नहीं देखी उन्हान ने वीडियो छोटी जी बनाके डिसेंड किती है सारे आंगे ग्रूप देवेच कि जो जदो भी पीए स्टेट आजी कोई इन्फोर्मेशन आएगी सारे स्ट इसनों अनुभवी सबूता द्वारा बिल्कुल भी समर्थन नहीं दित्ता जा सक्दा और मल्टीपल इंट्रीजेंस प्रवाइड स्टूडेंट्स तू डिस्कवर दापर्चूंटीस मल्टीपल इंटेलिजेंस विद्यार्थ्यानों मोक्या दी खोजले परदान कर दी है इसनों अनुभवी सबूता द्वारा बिल्कुल भी समर्थन नहीं दित्ता जा सक्दा और मल्टीपल इंटेलिजेंस आर ओनली टैलेंट प्रेजेंट इन इंटेलिजेंस एज होल मल्टीपल इंटेलिजेंस सिर्फ प्रतिबा है जो समुचे तोर्थे बुद्धी नों प्रेजेंस से विचे क्रिटिजेंस अपने इंटेलिजेंस आपनों इसका यहां नहीं नहीं आएगा यह नहीं अनुभी सबूता द्वारा बिल्कुल भी स्मर्थन नहीं दिता जा सकता तेको आपक क्रिटीसिजम दी गाल कार रही है कि क्रिटीसिजम क्यों दिता गया से ठीक है सी ऑप्शन आंसर नहीं है नेक्स्ट है जी अपना नाइन्थ नंबर क्वेशन है इंटेलिजेंस थ्यूरी इंटेलिजेंस थ्यूरी विच बुद्धी विच शामिलमांशिक प्रकिरिया म्यादि अते बुद्धी दे वक वक रूप रूप रचनात्मक बुद्धी लाय सक्दे हन स्पियर्मेन जी फैक्टर स्टर्णबर्ग ट्रायार्किक थ्योरी ओफ इंटेलिजेंस बोथ एंड भी ननों पबब हांजी पीए स्टेट दा राजे ओफीशियल हले कुछ भी नहीं आया है जो दो भी कुछ पता लगेगा जुरूर तो अनुइन पॉम कारदा है हां जी नाइन्थ नंबर क्वेशन आंसर दो राजे हां जी जल्दी ता इंटेलिजेंस थ्योरी वीच बुद्धी वीच शामिल मानसिक प्रकिरियावां शामिल हां ता वक्ष वक्ष रचनात्मक बुद्धी दा रूप लाए सकते हम त्याकिंदे अंदर आएगा जी प्रायर की ख्यूली देच गाल कर देगा त्रेटी इंटालिजेंस अंसर आएगा जी अपना बी ऑप्ष बहुत अच्छा लाग रहे है तो आनुसार्यान वापीस एक वरी देखके और तो आनुसार्यां दे रिप्लाइदे कि बहुत वदिया कमेंट का रहे हो एक क्वेशन नोट वाला कोश्चन त्या अनल पढ़ने दो वरी पढ़ने क्योंकि मिस्टेक्स होंडे चांसी हो जान देगे त्यूरी ओफ मल्टीपल इंटेलिजेंस वारे लोच नात्मक विचार हेट लिके विचो केड़े हन हां जी सुख सेम टू यू राजे इट इस नोट रिसर्च बेस्ट एक होजदारित नहीं है डिफ्रेंट इंटेलिजेंस टिमांट डिफ्रेंट मैथर्ट स्टूडेंट वक्वक बुद्धी वक्वक विद्यार्थियां यहां वक्वक तरीक्या दी मंग कर दी है गिफ्टिट स्टूडेंट्स यूजली एक्सलीन सिंगल डोमेन हम उप्तम हों दे हन ता जो अपनी मुल्टीपल इंटेलिजेंस फूरी है ओकी कहने है हां जी मुल्टीपल इंटेलिजेंस चूरी थे लास्ट अप्शन देडर आ गीए इटीज लैक ओफ इंपैर्रिकल स्पोर्ट इस वीच अनुभविस मर्था दी काठ है ता देखो जो कि तरह दी डमेन मीच हूँ उत्तम होंगे लेकिन गिफ्टिट स्थिद्ट रर्च मुल्टिपल इंटेलिजन्स हों टू तू आंसर और आएगगा एक्से पुच्छा है एक्सेप्ट कुच्छा है त्यान घल्लत आंसर निदेना दिल शान कोईशन नूटे आनना पड़ा करो स्पाल शर्मा क्वेशन था अननाल पड़ो जी नेक्स्ट टेंथ नंबर हां जी ती पॉल्विंग स्कील्ज आर इन्वाल्ड इन इमोशनल इंटेलिजेंस एक्सेप्ट वाले क्वेशन तान करवाई जान दिया बार बार ताकि तौन दिक्कत नाए ठीके जी पावनात्मक मैनेजमेंट ओफ इमोशन पावनावाद परबंद भी सही हुंदा है क्रिटीशिम ओफ इमोशन अपन पावनावाद यह लोच ना थोड़ी करांगे हैं एमिकेबल रिलेशन विद ग्लास पर लोगों क्लास विच दोस्ताना रिष्टे हेट लिखें मतलब अब दे स्ट्राइब देख प्लीज लायक सब्स्क्राइब और शेयर करो जी चुद्रस ज्टे इस नंबर ते मैसेज करो टेलीग्राम चैनल भी ज्टेलाइन कर सकते हो सावल क्लासिस टेलीग्राम लिख्के सावल क्लासिस पीस टेटलिक के टेलीग्राम चानल भी जोन कर सक्कि हूँ और एक वारी में फिर तो दस दें यह सारे स्टुडेंट्स तो कि जो अपना ओपन लेक्चर्स आहें आपना शेडियूल रहेगा वह इस तरह होएगा जी तरह स सवा तिन, सवा तिन पंजाबी पैड़ा गो जी, ठीक है जी, और रात नूँ आठ वजे तो अड़ी लगेगी जी, इंग्लिश पैड़ा गो जी, और उस्तो बाद नो वजे लगेगी राजे, मैं आती क्लास, पेपर वान और पेपर टू, दो न देली, ठीक है जी, क्लियर, जो अपना रेगुलर शेडियूल है, पहली गलता, चेंजी होन गया नहीं अगर चेंजी होन गया, तो आनू जुरूर इंफर्म किता जाएगा, आपने आप आजया करो, पूरे टाइम ते, क्लास में अपने आप आजया करो, तांकि तो आनू भी तो अड़ा भी नुक्सान हां जी, नेक्स्ट है जी, 11 अंबर क्वेशन, हां जी, तां 11 अंबर है, वीच वन अफ फॉल्विंग इस आप स्टर्णबग ट्रायार्किक थ्यूरी आप इंटेलिजेंस, हां जी, एनना भी चो केडा स्टर्णबग दे बुद्धी दे ट्रायार्किक सिदाक दा रूप है, प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस, एक्स्पेरिमेंटल, रिसोस्पूर, मैथेमेटिकल, हां जी, EBS दी क्लास्ट भी कल तो स्टार्ट होएगी जी, ता देखो चो अपनी स्टर्णबग दी ट्रायार्किक थ्यूरी आप होने पड़ी है, केड़े-केड़े, प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस, क्रियेटिव और अनलेटिकल, ए तेनन उन दिये, इनन सारे विच वो आता आन्या ही नी, केड़ी आएगी आंसर, प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस, ए ऑप्शन इस राइट आंसर, की हो गया तो आनू सी ऑप्शन क्यों आंसर दे रहे हो, हां फ्लीज क्वेशन में त्यान नाल पढ़ो की हो गया गलत आंसर, भूबल खेर, गलत आंसर, प्लीज त्यानल पढ़े हो, क्वेशन में देखो, मेरा तनी नुप्सान हो रहा। अगर गलत अंसर दियांगे फिर पेपर वेच भी बाई मिस्टेक ही हो जाता है आप उत्थे भी गलत लगा बैड़ते हैं आजी रूही गुंबर वेरी गुड आफ्टरनून आजी इवेज़ी क्लास दा टाइमिंग राजी ओवी दाजदा में कालूं गलत हां वेरी गुड परवीर उन्नी सो पांच देवेच बीनेट साइमन टेस्ट आया शिगा और यह वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट सी जो 1905 वेच आया सी लेकिन 1904 देवेच फर्स्ट इंटेलिजेंस टेस्ट आया सी यह सारे स्टूडेंस ने त्यारनाल गाल याद बच्च रखनी है क्यों क्योंकि पेपर देवेच बच्चे गल्ती जरूर करके आंदियो ठीक है यह सब्सक्राइब हो जान दिया उन्नी सो चारवेच आया सी फर्स्ट इंटेलिजेंस टेस्ट जो एल्फ्रेड बिनेट ने जिता है अंसर आगया जी अपना बी ऑप्शन नेक्स्ट है जी थर्टीन नमबर क्वेशन हां जी वीच आफ दा फॉल्विंग स्किल इस इस एंप्थाइजिंग कि सेनल सहान नू बुत्ति होना तांसर आगया जी अपना बी ऑप्शन हां जी इंग्लीष दी क्लास वी राजी आज लगेगी न तो अनुमें शेडियूल वाला हुने जस्ते आशीगा इंग्लीष दी लगेगी रात नू आठ वजे ठीक है रात का कंटेक्स्ट ओफ क्यूरी ओफ मल्टिपल इंटेलिजेंस वीच वान ओफ दावल्विंग इंटेलिएंस इस रिक्वाइड और एंएर फोर्स पाइलेट देवेच किस तरह दी इंटेलिजेंस हुन्दी है इंटरफर्सनल तांदी ये जड़े एक दूसरे नू समझ देज किवर डॉक्तर ऑगए'tी लिंकविस्टीक किंदेव डीजेंन्देवेच हुनदीयापॉयट होगेहां हानला टीचर अदीय सोशल वरकर्वेच फोलिटिकल लीटर्स होगे रॉर्ण जीम वालेयर फोर्स पाइलरट देवेच जच विड अशे काईशनीस राइड आंश्यो आपने आपनों समझना वेरी गुड बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो कि C option is right answer हां जी नेक्स है जी 15 number दी फैक्टर मीज जी फैक्टर स्पीर मेंगरे जो थ्यूरी है वादी अन्दर जो जी फैक्टर है किस ना ना रिलेटिद घैरने इंटलिजएंस नहीं जनरेटिव इंटलीजएंस नहीं जनल सिम्देशन ना रिलेटिद इनिए है Charles Spearman ने टू फेक्टर्ज दि गल किती है केडे केडे एक ता जी फेक्टर है जन्नल इंटेलिजेंस और एक S फेक्टर दि गल किती है स्पेसिफिक इंटेलिजेंस दि गल किती है आंसर आगे जी अपना C ओप्शन Clear है जी? Next आगे जी 16 नंबर क्वेशन इमोशनल इंटेलिजेंस में भी एसोशेटेड विद विच डुमेन ऑफ दा थ्यूरी अफ मल्टीपल इंटेलिजेंस हां जी थैंक्यू वेरी मच पावनात्मत बुद्धी बहु बुद्धी दे सिदा दे केड़े खेतर नाल जूडी हो सकती है इंटरपर्सनल और इंटरपर नांगे गार्डन और आगे छैना तेर आगे लिए वैच बड़ वाच जडेज पंचीयां बारे जान जड़े हंटर शिकारी हुंदी यह जोरोजिस्ट आगे जोलोजी वाले हैंना बोट बोटमी वाले आगे वनस्पति विज्यां विज्वल स्पेशिल किनना को लुन दिय स्लप्चर जडे मूर्थियां बनादे है आर्टीटेक्चर को रोभ और मैप हो गया और शचेंश बाइना को लुटनीया को संत लोगा को तर कि मतलब सब्सक्राइब तर दुनिया ते आंदा की मनौरत है जनम के रहता है लेकिन जो अपनी इमोश्ण इंटेलिजेंस हो कि इन् इंट्रा परस्नलि इंट्लिजंस āए दोना दा डिफरेंस अपना एंट्वावांगे राज़े सारे सहाव स पाज्जें एंशीक में करवाँगे टॉपिक वाइस नेक्स काईजिस इंटेलीजेंश इज बुद्धी की है इस सिंगुलर एंड जैनरीड इस पोब्लूर। आप जल्दी आंस्वर दो बुद्धी की है सेट ओफ कैपेबिल्टीज है डी ऑप्शन इस राइट आंस्वर राजी सी क्यों आएगा सिरफ स्पैसिफिक इंटेलिजेंस नो अपा बुद्धी करने है अपनी जनरल इंटेलिजेंस भी तब हुंगी है जरी सारे वेच सेम हुं पो लगे एनने दिन क्लास में लगी पो लगे अबिलिटी टू कैरी ओन एब्स्ट्रेक्ट थिंकी पढ़ दे नहीं तुसी जो तो क्लास लग दिया हो तो पढ़ लेने हुं अग्डे भिछे केंदे लोडी भी पढ़न दी है ना आंसर आगे जी डी आउप्शन वेरी दा फॉल्विंग ओफ दा हवार्ड गार्डनर थ्यूरी हां जी मैक्सिममम 30 होंगे आज वैसे आपने टोटल है गया जी 26 कोईशन्स ठीके कुछ टाइमिंग भी होन वाली है सबा तिन वजे तो अड़ पंजाब भी पैड़ा गोजी ता लेक्टर लगी मूजिकल मूजिकल इंटेलिजेंस किन्दे कोल हुंदिया है जी मूजिकल इंटेलिजेंस किन्दे कोल हुंदिया है वालनिस्ट जेड़े वाइलन बजान दिया है ठीक है लिंग्विस्टिक पशाई बुद्धी किन्दे कोल होएगी पोईट कोल इंटर परसनल जेड़े एक दूसरे नू समझ प्रोपर ने लिख्या बस तरू आइडिया देता यह आंसर की बन गया जी अपना सी ऑप्षिन सी ऑप्षिन इस राइट आंस्वर हंगी जिस्पाल शर्मा हर्दीप सिंग प्लीज राजे क्वेशन नो ते आनल पढ़के आंस्वर दो क्यों गल्त कार रहे हूं अच्छा नहीं लगदा है उन्हें प्रेपरेशन कारके पेपर देन जावांगे तो फर्स्ट टैंप क्लियर हो जाएगा और अगर आपका कांगे कि टाइम पास कार रहे हैं फिर जिन्नीवारी मर्जी लगए लो नहीं क्लियर होना हां जी 19 नंबर क्वेशन दी कंसेप्ट ओफ इंटेलिजेंस कोशन और आइक्यू वास जवाल्प्ड बाई इंटेलिजेंस कोशन जा आइक्यू दा संकलब किस द्वारा विक्सित किता गया गाल्टन बीनेट स्टान टर्मन एक्यू दा कंसेप्ट किस ने विक्सित किता है विलियम स्टांने असक्यून कीस ऐसे बहुत जनियानु नों पाइक्स्तलेंर पाहा गाल्फ लेकिन रवाइज्ट उप्ड़न अचयू आइक्यू धी गल्फूइ रिवाइज़ आईक्यू दा कंसेप्ट आया ता ओ किस ने ड्वाल्प किता है जी लुईस टर्मन ने ड्वाल्प किता है कोदो किता 1916 देवेच और की आया आपने को आईक्यू इस इक्वल टू मैंटल एज अपोन क्रोनोलोजिकल एज मल्टिप्लाई बाई 100 ठीक है जी आंसर आगे जी अंदा आपना C option नेक्स्ट है जी 20 नंबर क्वेशन क्रेटिग इस थोट तू बी रिलेक्टिड विद तू दा कंसेप्ट ओफ क्रेटिविटी आएगर आजे स्पैलिंग मिस्टेक है क्रेटिविटी इस थोट तू बी रिलेक्टिड विद विच कंसेप्ट क्रेटिविटी किन देना रिलेक्टिड है यूड इंटेलिजेंस नाल ठीक है तरल बुद्धी नाल क्रिस्टलाइजड ठोस बुद्धी अपनी डिवर्जेंट थे नाल बहु विद चिंतन जोदो हार एक आसपेक्ट मीदेग देख देहां हार एक आसपेक्ट बारे सोच देहां डिफ्रेंट डिफ्रेंट ताइफ देनाल ठीकिंग करांगे तक उछ नवा क्रियेट कर पाओंगे नेक्स्ट अजी अपने हां जी बहुत वर्या गाला है रेगुलर लाइफ क्लास लगाया करो राजे एस पर हवाट गार्डनर थियोरी अफ मल्टीपल इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस ओफ पर्सन विद फॉल्विं थ्रेक्टरिस्टिक्स तूबी कैट्गराइज्ट हवाट गार्डनर थे मल्टीपल इंटेलिजेंस इस तांतर नुसार रेट लिख्यां विशेश तामा वाइच्चों हां जी उन्दे बेस्ट भी कोईशन करवाड़ांगे व्यक्ति गत्ती बुद्धी भी श्रेनी बद किता जाएगा इंट्रापर्सनल इंट्रपर्सनल थेरापिस्ट नेच्रलिस्टिक हां जी किस देना रिलेक्टेड है जी ताम अपन उनाने की पुच्छिया ओं केंदे की इंट्रीजेंस ओवा पर्सन विद्ध क्रेक्टराइस्ट टूबी ता देखो ओनाने क्या कि जो हवाड गार्डनर दी त्यों थ्योरी है ठीके ओनानों आपा हेट लिके वीचो क्योंगे श्रेनी बद कार सकते हां एक मिनिट कोईशन देवेच थोड़ी जी मिस्टेक है क्वेशन जी थोड़ी जी मिस्टेक है एथे क्वेशन में जो यह पूछना चांदी है मैं तुआ नुदास देनी एक मिनिट ते आमनाल सोलो ऐज पर हवार्ट कार स्फिर्यों एज पर मृतिपल इंटेलीजेंस हाओ बूटे इंटेलेजेनस ओफःच फॉपरंस बिनटेंस अदर्स थिचे वीच अंडर्स्टेंड अधर्स एथ्यान है एरो लगा रही है ठीक है विच अंडर्स्टेंड अधर्स विध्धा फॉल्विंग च्रेक्टर्सिक्स तू भी कैट्गराइज्ट जो दूसरेयानू समझन्दी जिन्दे वेच योगता है उन्हों आपके वेच लमांगे जी ओ अपना इंटर्पर्सनल इंटेलिजेंस भी ओप्शनी राइट आंसर ठीक है जी इंटर्पर्सनल जिन्दे को दूसरेयानू समझन्दी योगता है ता इंटर्पर्सनल इंटेलिजेंस आएगा बी ओप्शन नेक्स्ट है जी आउट ओफ दा फॉल्विन वीच इस नोट दा टाइप ओफ ग्रूप ओफ नोन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट एनना वीचो केड़ा ग्रूप गैर मोखिक बुद्धी टेस्ट दी किसम नहीं है आर्मी बीटा टेस्ट, आर्मी अल्फा टेस्ट, आर्मी बीटा टेस्ट, आर्मी बीटा टेस्ट, आर्मी बीटा टेस्ट सेम ही लिखना है कि डिफिकल्ट हो या जिन्दी जुरूरत हुदी है मैं अपने अप लिखवा गया, हां जी नोन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट दे अंदर केड़ा आएगा राजे जल्दी दस्ट, आर्मी अल्फा टेस्ट, आर्मी अल्फा टेस्ट, गलत आंसर क्यों दे रहे हो, की हो ग जल्दी जल्दी कंप्रीट कर दिया, हां जी आर्मी अल्फा टेस्ट है जो, यह है जी वर्बल ग्रूप टेस्ट, ठीक है, आर्मी अल्फा टेस्ट की है, वर्बल ग्रूप टेस्ट है, ठीक है, बाकी सारे की ने नोन वर्बल ग्रूप टेस्ट है, क्लिर है जी, क्लिर है, आंसर आगया जी आपना बी ओप्शन हां जी थी क्वेश्चन रहेगे जल्दी जल्दी कर लो विच इस नोट आ किंग ओफ इंटेलिजेंस हां जी काइंड आना जी विच इस नोट आ काइंड ओफ इंटेलिजेंस पॉन बुद्धी दी किसम नहीं है एनना वी चो केड़ा सोशल इंटेलिजेंस और मकैनिकल लेकिन फॉर्मल इंटेलिजेंस हों दे अंदर नहीं आन्दा ता आंसर आगा जी अपना डी ओप्शन हां जी नितु बाला वेरी गुट नेक्स है जी विच इस नोट रिलेटेटिट तो दा क्रेक्टरस्टिक्स उप इंटेलिजेंस बु सी ओप्शनिस राइट आंसर ठीके लिंग दी कोई पिनतान नहीं हों जी नेक्स जी एट्रिब्यूट्स ओफ इंटेलिजेंस आर लेवर रेंज एरिया स्पीड ओल अफ अबव दी ओप्शनिस राइट आंसर ठीके जी ओके जी थैंक्यू वेरी माच यह अपने हेल्प अपा कल करांगे नेक्स्ट क्लास तो अड़ी पंजाबी दिया जी सारे सुडेंट्स लाइव ही रहना पंजाबी दे लई और रेगुलर लाइव क्लास लगाया करो टाइमिंग तो अनुदास दिती जाएगी बाकी में तो अनुद एक वरी दस चुकी हैं ओके जी पंजाब पंजाब जो पत्वारी एक्साइज लडी सी यूडी सी वीडियो पंजाब पुलिस नयाब तसींदार और यह अपना हेल्प लाइन नंबर नीचे मेंशन करे हो या जी कोल कार सकते हो ओके जी थैंक्यू बेरी मॉच पंजाबी दी क्लास चार्ट होन लगी है फ्ल कि सारे स्टुडेंट जल्दी पहुंचे